हेलो फ्रेंड, जय बद्री विशाल, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे चैनल Sparky Shraddha में। तो फ्रेंड्स, ये karwachauth के एक दिन पहले का वीडियो है, लेकिन शायद ये पब्लिश karwachauth वाले दिन हो। तो हमारे यूट्यूब के फैमिली के सभी सदस्यों को karwachauth की ढेर सारी शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, एक दिन पहले ही इसको मैं, मुझे पब्लिश कर देना था, लेकिन थोड़ा सा एडिटिंग वगैरह नहीं कर पाई थी, टाइम नहीं मिल पाया था, इस वजह से मैं नहीं ये पब्लिश कर पाई हूँ। तो फ्रेंड्स, एक दिन पहले का आप लोग सोच रहे होंगे कि एक दिन पहले कौन सी तैयारी होती है karwachauth की, लेकिन हाँ कुछ ऐसा ही हो गया। एक्चुअली क्या हुआ, जो मैंने karwachauth की साड़ी मैंने सोचा था कि मैं ये ही पहनूंगी, तो वो हस्बैंड को पसंद नहीं आई। उन्होंने कहा कि नहीं ये साड़ी मत पहनना, तो फिर इसीलिए उन्होंने कहा कि चलो तुम्हें मार्केट से ही अभी के अभी अब चले दिलवा देता हूँ। तो मैंने बस वही मैंने कहा कि चलो अब तो मतलब जब मिल ही रहा है तो तुरंत फ़ायदा भी उठाना चाहिए। और इसके बाद में फिर मैं भी तैयार हो गई और उस यहाँ पर सुबह का तो मेरा नाश्ता वगैरह हो गया था। और आ, आज मैंने साड़ी पहनी हुई थी, तो ये साड़ी मुझे बहुत पसंद है। तो एक्चुअली क्या होती है ना, साड़ी जो हल्की साड़ी होती है तो मुझे बहुत पसंद होती है, क्योंकि कैरी करना आसान होता है, तो मुझे दिक्कत नहीं होता, मैं लंबे समय तक पहन सकती हूँ। लेकिन अगर थोड़ा सा भी वो भारी हुआ तो पहनना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। और साड़ी पहनना मुझे बहुत पसंद है, लेकिन मात्र इसी वजह से कि मैं ज़्यादा देर तक कैरी नहीं कर पाती हूँ, तो बस इसी वजह से मैं नहीं पहन पाती हूँ। तो फ्रेंड्स, हम लोग फिर चल दिए मार्केट की तरफ। धूप बहुत तेज़ थी, लेकिन मौसम थोड़ा गुलाबी सा ठंड आ गया है, तो इस वजह से धूप अच्छी लग रही थी। जैसे ही मार्केट में एंट्री मारते ही ना, फिर पूरे मतलब इतनी भीड़ सी दिख रही हुई थी, हर शॉप पे इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि घुसने से पहले सोचना पड़ रहा था कि यहाँ पर मेरा नंबर आएगा या नहीं आएगा। सोच के जिस साड़ी की शॉप पे आने के लिए मैंने सोच रखा हुआ था कि हाँ इस पे मैं आऊँगी, वहाँ पर बिल्कुल भी मतलब एकदम जैसे चढ़ावा नहीं चढ़ता है, बस ऐसे ही हो रखा था। बिल्कुल भी वहाँ पे टाइम नहीं मिल पा रहा था कि हाँ हमें मेरा भी वहाँ पे नंबर आ सकता है। तो फिर मैंने फिर कहा कि चलो छोटी शॉप पे कहीं जहाँ देखते हैं कि जहाँ पर भीड़ ना हो तो ऐसी शॉप देखा जाता है। तो यहाँ पर भीड़ थोड़ी छटी हुई थी, बाकी ऐसा नहीं था, बराबर लोग आ जा रहे थे। और यहाँ पर उल्टी हुई साड़ियों की एकदम ढेरी लगी हुई थी, मतलब कोई तह बनाने वाला नहीं था, क्योंकि सारे लोग सब दिखाने में ही बिजी थे। तो बस जो उल्टी हुई साड़ियाँ थीं उसी में से मैं भी थोड़ा देखने लगी कि शायद कुछ थोड़ा बहुत समझ में आए। ये पिंक वाली साड़ी अच्छी लग रही थी मुझे, और ये इस कलर की साड़ी थी भी नहीं मेरे पास में, तो मैंने जो है इसको ट्राई भी किया था, तो बहुत अच्छी लग रही थी, खिल के आ रही थी साड़ी। उसके बाद में येलो कलर की साड़ी ने दिखाई, जो पसंद तो आई, लेकिन बस मुझे लेना नहीं था, क्योंकि येलो कलर मेरे पास इतनी ज़्यादा साड़ियाँ हैं कि बिल्कुल लेने का मन नहीं था। उसमें एक तो छटनी करनी पड़ रही थी ये कहीं इस किसी साड़ी में ब्लैक कलर ना हो, तो यही सब। और रेड कलर आप आ, मतलब पर ईयर नहीं ले सकते हो ना, एक अच्छी खासी रेंज बन जाती है रेड कलर लेने का। तो और रेड कलर हर जगह आप पहन भी नहीं सकते हो, तो ये सब भी देखना पड़ रहा था। तो यहाँ पर बस वही जो है साड़ियाँ हम लोग उसी में से देख रहे थे और जो पास के थे वो लोग भी उसी में से देख रहे थे। फिर हमने एक साड़ी यहाँ से मैंने लिया और हस्बैंड ने बिल पेमेंट यहाँ कर रहे थे। और उसके बाद में फिर यहाँ वहीं पे ही फाल पीको के लिए उन्होंने साड़ी भी रख लिया। उसके बाद में फिर हम यहाँ आगे बढ़े क्योंकि श्रृंगार के कुछ सामान हमें लेने थे, तो इस वजह से जैसे चूड़ी बिंदी वगैरह वगैरह जो भी लगते हैं श्रृंगार वाले, तो बस वही सामान हमें भी लेने थे। लेकिन भीड़ इतनी ज़्यादा थी, मोबाइल मैंने नहीं निकाला क्योंकि फिर शायद भूल के चली ही आती क्योंकि इतना ज़्यादा भीड़ वहाँ पे था। तो हमने फिर वहाँ से मोबाइल नहीं निकाला। फ्रेंड्स यहाँ से आप देख रहे होंगे ना, एक तरफ से ज्वेलर्स की शॉप है, ये मार्केट ना पूरी ज्वेलर्स शॉप की ही है और कुछ एक बर्तन वाली शॉप भी है। तो हमें यहाँ कुछ बर्तन लेने थे, तो इसी वजह से इस तरफ हम लोग आ गए। तो वही एक तरफ से देख रहे थे क्योंकि यहाँ पे ज्वेलर्स वाले तो ज़्यादा थे, बर्तन वाले कुछ कम ही दिख रहे हुए थे। तो देखना पड़ रहा था कि कहाँ पे है कहाँ नहीं है। तो एक तरफ से सारे सिर्फ ज्वेलर्स वाले ही दिख रहे हुए थे, कुछ एक जो बंद दिख रहे थे तो वो भी ज्वेलर्स वाले ही थे। उसके बाद में हम यहाँ पर आ गए। तो यहाँ पर आ, ये करवा माता की एक फ़ोटो मुझे लेना था, तो वही मैं लेने लगी हुई थी। बाकी करवा वगैरह तो हमारे यहाँ जो शादी में आ, लोटा रखा जाता है, तो बस उसी लोटे से ही हम लोगों का आ, हमेशा के लिए वो करवा पूजा जाता है। उसके बाद में फिर हम यहाँ पर सामने ही शॉप थी बर्तन की, तो वहाँ पे हम लोग आ गए। और उसके बाद में फिर हमें यहाँ पे हमने वही एक दो जो बर्तन लेना था वही हमने फिर ले लिया। और इसके बाद में फिर हम घर की तरफ चल दिए। रास्ते में मतलब कॉलोनी के पास में ही एक मेहंदी लग रही हुई थी, तो वही बस वहीं पे आके हमने मेहंदी लगवाना स्टार्ट किया। और काफ़ी लोग यहाँ पे थी मेहंदी लगवा रही थी। उसके बाद में ये बहुत जल्दी लगा रही हुई थी मेहंदी, तो बस मैंने हथेली तक ही मैंने लगवाया हुआ था, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लगवाया हुआ था क्योंकि टाइम ज़्यादा लग रहा था। मैं थोड़ा सा मेरे ऊब होने लगती है जब दोनों हाथ में लग जाता है, तो बस इसी वजह से मैंने जल्दी जल्दी में फिर मैंने जितना मैंने लगाया, और एक हाथ में थोड़ा सा हाथ भरने वाला और दूसरे हाथ में फिर मैंने बस ऐसे ही अरेबिक वाला मैंने बनवा लिया था। और यहाँ पर एक आंटी थी, वो मैंने थोड़ा सा वीडियो में बनाने लगी ना, तो उन्हें समझ में आ गया कि शायद यूट्यूब के लिए बना रही हैं। उन्होंने बहुत अच्छे से सारा चीज़ कवर किया। और उसके बाद में फिर उन्होंने कहा मेरा कैसे <laughs> लिया जाएगा, फिर मैंने कहा आंटी मैं लूँगी ना आपका। तो <laughs> यहाँ पर यही आंटी हैं।
और इसके बाद में फिर मैंने दोनों हाथ में फिर मैंने अपना मेहंदी लगाई। बहुत जल्दी जल्दी लगा रही हुई थी। मुझे मेहंदी लगाना बिल्कुल भी नहीं आता है और हर साल अगर जब एक हाथ में अगर लग भी जाता है तो दूसरे हाथ में फिर बस वही गोल गोल करके और बिंदी जो जैसे होता है बस ऐसे ही मैं लगा लेती हूँ। मेहंदी आर्ट मेरी बहुत ज़्यादा गंदी है, बिल्कुल भी मैं मेहंदी नहीं लगा पाती हूँ। यही एक ऐसा चीज़ है जिसे मैं वो बिल्कुल मैं पूरी तरीके से फ़ेल हूँ, मैं उससे हो ही नहीं सकता है। और उसके बाद में फिर मैं यहाँ से मैं चल पड़ी और फिर घर आने पर डायरेक्ट किचन में आ गई क्योंकि सबको भूख लगी हुई थी और चाय का भी समय हो ही गया था। तो फिर मैंने यहाँ पर मैंने सब्ज़ी के लिए गोभी और प्याज कट करके गई हुई थी। तो फिर मैंने गोभी और प्याज के बस वही छोटे छोटे टुकड़े किया। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर चटनी पीस लिया हुआ था, टमाटर की चटनी थी, धनिया पत्ती थी ही नहीं, तो इसी वजह से भी मैंने टमाटर की ही चटनी मैंने बनाई। और गोभी और प्याज के बस बारीक बारीक के मैंने टुकड़े कर लिए। आजकल प्याज के भी महँगाई ज़्यादा हो गई, प्याज भी बस मैंने एक ही छोटा प्याज था उसी को भी मैंने कट किया, ज़्यादा मैंने नहीं डाला। और अभी तक टमाटर के भाव एकदम आसमान छू रहे थे, अब प्याज का आ गया। और प्याज तो मुझे लग रहा है ना ये छठ तक तो बिल्कुल नहीं होने वाला कि हाँ ये कम हो जाएगा। तो उसके बाद में फिर मैं एक इसी को ही कट करने लगी और काफ़ी दिन हो गया था हमारे घर में पकौड़ी नहीं बना हुआ था। और स्पेशली पकौड़ी मुझे ही बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं घर में और सबको क्या बताऊँ। गोभी को बड़े बड़े टुकड़ों में जो काट के बेसन में लपेट के बनता है ना, वो भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन ये जो मिक्स वाला बनता है ना, एकदम छोटे छोटे बारीक कट करके और उसमें और भी सब्जियाँ मिला दूँ तो फिर बहुत ही ये भी अच्छा लगता है। तो मैं जब थोड़ी सी ना वो गोभी वो अच्छी वाली नहीं रहती है ना, जो एकदम बधी हुई सी रहती है फूल वाली, तो वो ऐसे फैली हुई वाली रहती है, तो मैं उसका ऐसे ही करती हूँ, या तो उसका पराठा बनाती हूँ और या तो इसका पकौड़ी ही बनाती हूँ। तो यहाँ पर जो गोभी लेकर आए हुए थे हस्बैंड, तो वो गोभी ऐसे ही कुछ थी, तो उसका सब्ज़ी बनाने का मेरा मन भी नहीं कर रहा था, तो फिर मैंने उसका ही कट पिट करके फिर मौका मिल गया तो फिर मैं इसका पकौड़ी ही बनाने में लग गई। उसके बाद में यहाँ पर रखा हुआ था फ्रिज में, मैंने थोड़ा सा साग बचा के रखा हुआ था, तो उसी साग को इसी में मिला दिया। उसके बाद में इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला, जीरा एक चम्मच डाल दिया हुआ था और उसके बाद में इसमें मैंने बेसन डाला। बेसन थोड़ा गोभी और साग की पकौड़ी में ज़्यादा लगता है, तो मैंने लगभग चार चम्मच मैंने बेसन इसमें डाला और दो चम्मच बड़े चम्मच मैंने चावल का आटा मैंने इसमें डाला। चावल का आटा हो डालने से क्रिस्पी बनता है। उसके बाद में फिर मैंने हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर और लाल मिर्च पाउडर मैंने डाला। आज मेरा तीखा खाने का बहुत ज़्यादा मन कर रहा था तो फिर मैंने बस दो हरी मिर्च मैंने थोड़ा रफली मैंने काटा कि आराम से निकल जाए, तो क्योंकि बेटा भी है ना तो उसको तीखा ना लग जाए, तो आराम से देख के वो उसके लिए मैं निकाल सकूँ। उसके बाद में फिर मैंने नमक डाल के उसके बाद में थोड़ा सा पानी डालते हुए मैंने मिलाना स्टार्ट किया। वैसे तो आ, मैं पानी नहीं डालती हूँ, जब समय होता है ना कि आप थोड़ी देर के लिए रख दो तो उसमें जब नमक आप डाल दो तो साग है और गोभी है तो इन सब में आराम से गल जाता है और पानी अपने आप निकल जाता है नमक डालते ही। तो लेकिन बस थोड़ा जल्दीबाजी करनी थी तो इसी वजह से मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने किया। यहाँ पर देख रहे हैं ना मेरी मेहंदी हल्की हल्की अब चढ़ने भी लगी, बहुत अच्छे से की भी नहीं थी, बस घर आते ही मैंने इसको उतार दिया था मेहंदी, क्योंकि फिर ये बहुत ज़्यादा काली हो जाती है, वो मुझे बिल्कुल भी बहुत अच्छी नहीं लगती है। तो बस ये मैरून सा कलर हो जाए, बस इसीलिए मैंने ये किया था। और रास्ते भर में तो सूख भी गई हुई थी। तो इसके बाद में फिर मैंने बस ये पकौड़ी डालना शुरू किया। और ये देख रहे हैं ना जंग सा लगा हुआ है, लोहे की कढ़ाई है, तो इसको बस मैंने, क्योंकि ये गंदी थी तो बस मैंने तुरंत का तुरंत मैंने साफ़ किया और तुरंत मैंने गैस पे चढ़ा दिया ना। तो उसको अगर आप पोंछते नहीं हो तो फिर ये लोहे की कढ़ाई ऐसे जंग जैसा लग जाता है किनारे किनारे। तो फिर मैंने बस तुरंत ही मैंने, मुझे बनाना था झटपट वाला काम, साथ ही में मैंने चाय भी बना लिया हुआ था। और चाय के बिना तो फिर पकौड़ी वैसे भी नहीं अच्छी लगती है। तो फिर यहाँ पर बस ये, बस इसको लाल ही कर रही थी, पकौड़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका था। और उधर से हमारे पास की मैंने आवाज़ें भी आ रही थी, जल्दी लाओ जल्दी लाओ, तो वही कैसे भी करके थोड़ा बहुत जल्दीबाजी करने में लगी पड़ी हुई थी। एक हरी मिर्च भी मैंने, मुझे आज इतना ज़्यादा तीखा खाने का मन कर रहा था, नवरात्रि व्रत के बाद में ना तीखा और चटपटा खाने का बहुत ज़्यादा मन करता है। तो यहाँ पर फिर ये एक हरी मिर्च भी मैंने इसको बेसन में जो उसका पकौड़ी का था बस उसी में ही लपेट के मैंने फिर रख दिया। और इसके बाद में फिर लिया मैंने चाय और चटनी, और बस अब सब लोगों को इसी में ही सब लोग आज एक साथ ही हम लोग खाएंगे। Okay friend, thanks for watching.